तो आज वेलकुम बैक टू माइं यूटूब चैनल तो आज के बोलोग आए बहुत ही मोटिवेस्टन के रिगार्डिंग बोलोग है क्योंकि आज हमारे गाउ महाकाल में तैसील वाजनात में एक ब्लाड डोनेशन केम्प लगा हुआ है कि अभाव आप आऊ और एक बीडियो हमारी यहां पर बनाऊ ता कि आप यह वीडियो लोगों तक जाए और लोगों बोनेट कर सकता है तो आप ब्लोग में पूरा बने रही और पूरा को देखिए और अगर यह विलोग आपको फाइदेमन लगता है तो एक रिक्वेस्ट है कि आप भी आपके आसपास जहां पर बलड डोनेशन केम्प लगते हैं आप जाईए अपना ब्लोड डोनेट करिए त कि आपके एक ब्लड डोनेट करने से किसी और की जान बचाई जा सकें तो ब्लोग में पूरे बने रहे हैं तो यह समर्पन समाजिक कारे करता है एक स्मूव है एक चैरिटी है पूरे हमाचल में पूरे दिश्टिक कांगडा पालमपुर में उनके दोबारा इसका आयूजन किय गया है तो यह फर्स्ट लेडिज आई हुए है बिना डरे हुए बलड अपना डोनेट करने के लिए और यह नर्सों के टीम है प्लस यहां पर डोक्टर भी है जो इस बलड डोनेशन केम्प को अपने देखरेक में सब कुछ कर रहे हैं तो यह देखिए मतलब हलका साथ रहे है समया जब डोनेट के जाता तो यह best बल दी जाताए है जिसए आप उसको दबाटे हैं तो आपके नस्यR बंता है अभी साहन से हैं जो अपना डोनेट करہ biết मेंस यहां पर हर कोई बड़ चर करके आ रहा है अब जैसे जिनका ब्लड डोनेट हो जाता है तो ऐसे वो जो गैलन है वो उसको ऐसे सील किये जाता है तो ब्लड डोनेट करने से पहले कि होता है कि ऐसे फोम जो उसको फिल अप के जाता है उसमें आपका नाम पता आपके घर कहा है आपका मुवाइल नंबर आपका ब्लड ग्रूप कहा है हर चीज की एक इनकॉरी ली जाती है उसको भरा जाता है फोम को सोगाज यह है हमारे गाम के रों मिष्टर कुलीब जी जो पियान भी बैक में अभी जोग कर रहे है और यह भी मारे गाम के वैसा अभी बलड देरी है इनकी बोड़ी में कि तो काफी बलड निकाने चाहिते जल्दवाजे बढके बच्चों के तरा श्राइब बच्चे तर तैस्रील पालंपूर से आए और इनका जज़वा देखिए आप यह खुद भी आए और साथ में की मिसिज भी है और यह दोनों परस्टना देखिया है बलाड डॉनेट कर रहे हैं तो कुछ लोग बलाड डॉनेशन करने में डरते हैं तो आप इन दोनों मिया वीवी का ज़ज जाए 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 जी मतलब आप कम से कम 40 किलमेटर दूर आए हो प्लाड डॉनेशन करने ना ठीक असा सल्यूट आपको भी तो दोस्तों यह हैं अपने भाई साथ बीजय दिमान जी और यह आया है नागनी से वह साथ में मारे मौन बाई जो इस संस्ता के चेर मैं भी सकते ह हैं तो यहां बाई का जजबा देखिए को थोड़े फीजिकली डिसोडर है बट फिर भी यह नागनी से मतलब यहां से कुछ साथ किलमेटर दूर से महाकाल में आया है बलाड डॉनेशन करने के लिए मोन बाई कुछ बता हैं कि एक ऐसी बीमारी है मस्कुलर डिस्ट्रोफी जिसका लाजनी है ना जाने क्यों हमारे सरकारी से समी इतना क्यों लाचार है कि इसकी खोज नहीं कि जारी है तो मैं आप सभी से किविन्ति करना चाहता हूं कि एर ऐसे जो मस्कुलर डिस्ट्रोफी के जो भी पैशेंट आपको दिखते हैं उनको मोटिवेट कर रहा है और स अभी वार मझे घुकले लादमटेट यहां बचस के अपनी जिंदिकि जी केता है कि अर मेरे जिंदीकि तोब बेकार है लेकिन और नहीं जीना चाहता हूँ मैं अच्छी जिंदीच जखेंना चाहता हूं लोगों को मैं लोगों में दिखाना चाहता हूं कि बीमारी बड़ी निती है जज़वा बड़ाता है मेरे यूट्यव चैनल पर देखा हूए है और नहींक देखा तो मेरे यूटूब चैनल में जाके आप टैटल सर्च करिए हिमाचल का लड़का जिसका लौहा माना पूरे संसार ने चया जीत बहुत ह 나서 तौछ का नाम पूरे शंसार में जो बनाया हूए है तो रहिताए आप आ अखर कि तो फ्राइंटिन टाइम यह ब्लाड ब्लाड ने फिलेशन मिलता है और अब जितनी बार ब्लैड करते हैं तो हर बार में अगर है और बार ब्लॉड है तो दो परिवारों का हम तो नहीं टूर्डने से जोड रहे हैं और अपने अंदर कभी फीजियो के फिजिटरपी कि तरह हमारे ब्लड का भी सरकल कुछ अच्छा हो जाता है और बहुत से टैस्ट जो रियोफ कोस्ट भी नहीं हो जाते हैं और हमारे जो हार्ट में ब्लड के कारण प्रॉल नहीं हो इसके भी सो हालों तैसमें से तो आप लोग देखिए कि स्टाप जो कितना कोपरेटिव है और कैसे गाइड कर रहे हैं और यह जो बोक्स है यहां पर सारा ब्लड जो वो बिल्कुल हाईजिनिक तरीके से रखा जा रहा है सो दोस्तों यह हैं इस संस्ता के चेर मैं नहीं बोल सकते हम इनको भी तो इन कानाम है संबीर बाइजी यह मेरे गाम के हैं तो बाइजी थोड़ा अपनी संस्ता के बारे में बताएंगे कुछ है समार्ठ समाचिकार करता है समू जो हमने पिछले साल से ही इस क्रोणा की सेकिंड वेव के बाद हमने कारे शुरुक किया थे ताथे महाकाल में जो आज मारा बलर्ड डठ ऑनिनिशन और यह चौले किहां चो बर्किण है हमारो बलर्ड डोनिशन कैम और वो जो सावे तबंग का था सब्सक्राइब वारा अपृर्टे लाइन एक आ जो एक आसी चीज-चा है कि जिसकी हमें जुरूरत कना जलते हैं वो यह ब्लड यहां टांडा में एविलेबल हमने करवाया है और आईजेमसी में भी हमारा सरकल है बना हुआ तो जो भी डोनेशन अभारी हैं उन सब के जो यहां पर ब्लड डोनेशन के लिए आए हुए है जैसे लोगों के अंतर नेक्टिविटी होते हैं कि हम ब्लड देते हैं तो हमारा खून कम हो जाएगा तो ऐसी चीज़ों के बारे में आप क्या कहना चाहिए ने ऐसा कुछ नहीं है क्योंकि यहां पर पूरी डोक्टर टीम होती है वो पहले देखते हैं कि आप ब्लड देने के लाइक है या नहीं है उसके बाद ही ब्लड लेते हैं कोई अगर चैनल यूट्यूब बनाया है वो एक अच्छे और हम इंसका इ Mode करने के लिए आए और उनका दिल से स्वागत करते हूं और इस आवार वक्ट करते हैं बाकी एक मूंच से चलो आती ही द्रिकते हैं आप करनी पढ़ते हैं और जो लीचर प्रकें निकलता है वो ही सही मायने में एक अच्छा इंसान बनके अगला केमप कहाँ पर होगा अभी अगला हमारा नेक्स्ट बढ़ोल में प्लानिंग चली हुई है और नेक्स्ट मन तक साइड बढ़ोल में तो यह मेरे यूटूब चैनल की तरप से आप सभी को अगरा है कि आप वह कि आज कल बीमारियां ऐसी हो रखेंगे किसी का ब्लड गाड़ा हो रखा है किसी को ब्लड पतला करने के दुवाईयां लगी है तो अगर आप ब्लड डोनेशन टाइम करवाते हैं तो आपको इन चीजों से बहुत जारा निजात मिलती है सो अभी टाइम आ गया है कि जो में इन डोक्टर हैं उन से थोड़ा जानकारी ले उनको मैं अपने योट्यूब चैनल में लेकिया हूँ अभी ब्लड के महाकाल में चला हुआ है यह हमारे रिस्पेक्टर डोक्टर अनिल मनाजी जो अभी पालंपूर गौश्पिटल में अपनी सेवान दे रहे हैं इनी के अं फल्टिय। छोड़े जिसे पती है यह होटा है टेकि ब्लड देने से हम कमस्राइब आजैंगे एक स्वस्त आज्मी एक युनिज़ ब्लड हर 3 मेhes वाद दे सकता है, और उसका जो अगर देने के बाद इसका जो ब्लूड है एक आपते के अंतर न दोदन के अंतर मिलकुल इ जाता है और उसको कोई भी कमजोरी या कुछ भी ऐसा कोई इसका नहीं होता है मतलब फिजियोलोजी के लिए जो हमारी रिसर्च है उसके साब से बिल्कुल ठीक है यह आप हर तीन मिन्ने में जो मर्द हैं फी मेल्स हैं वो साल में चार वार दे सकते हैं और फी मेल्स यह तीन यहए पूरे एक साल में और कुछ कंडीशन्स होती है जैसे हमारा है अच भी जो है वह तोलब फॉइन 5 ग्राम से अपर होना चाहिए वह दे सकता है वहीट हमारे 45 से उपर होना चाहिए और कोई द्वाइब गयरह नहीं होने चाहिए यह कोई में में ब्लंड निकलने से जैसे भी पता होगा कि कोई हमें कमजोरी आती नहीं है तो इसमें कोई आपको गफराने की बात नहीं है तो उससे भी फर्क बड़da हो पतला होता है कोई ऐसा है हमजे बलाट गठाड जो है वो माँ दो तरह की कृडिशिन होती ऐक हॉजियॉर।ता है हैं एक पती इन पता है। अवर।्विघूम्र नहीं ही होता है जैसे बड़ी हाइट पे जो लोग रहते हैं वह अग्सेजन की कमी से एच बढ़ जाता है। जैसे हमारे सानिक हैं को पारगिल में या कोई उंचे स्थानों में जो उनकी ड्यूटी लगी है तो उनका एच भी बहुत जादा हो जागता है। तो साड़े सारा तक तो हम अगर एच भी हो तो हम ले लेते हैं पेशन्ट को दे लेते हैं। लेकिन उससे जयदा गाड़ा ब्लड हो तो उसको हम पेशन्ट को नहीं देते हैं। वह थरापेटिक लिए हम लेते हैं उसको जस्ट की उसका जो एच भी लेवल हो काम हो जाए। और एक कंडिशन होती है जिसमें कुछ रोग होता है जिसमें कि बलड अबनॉर्मल तरीके से ज्यादा बढ़ जाता है एच बार बार बलड देने से ये फाइदा होता है कि आपका बलड वैसे भी कम हो जाएगा जो आपने बात की कि पतला रहेगा तो उसका मतलब में चीज होती है कि HbA आपका कम हो जाएगा जैसे आते हैं तो हाई आल्टिचुड पे तो उसका जो HbA वो कम हो जाएगा देने से कम नेचुरली कम होगा जैसे सर्थ जो लोग अभी जिनका बलड गाड़ा है जो वो दुवाईया कहते हैं खून पतला करने के लिए तो बो आदमी में दे सकते हैं जिनके एभी 13 चोरा चलो हम बलड अगर खून पतला करने की दौई जैसे प्लेटलेट्स के लिए ए एस्परिन डिस्परिन या बलड कर ट्रांस्फिजन करोगे दोगे तो वो उस पेशन्ट में कंप्लीकेशन पैदा कर सकता है बलीडिंग डिसॉर्डर्स हो सकते हैं लेकिन जो आम पतला करने की जैसे आप स्टेट्स ले रहे हैं तो उसमें कोई इतना जैदा परिशानी की बात नहीं है उसका बलड हम जो लगभग पचास साथ प्रसंट नसे के तरफ जा रहा है तो आप उनके लिए क्या संदेश देना चाहते हैं कोई मोटिवेशन उनके लिए कुछ सबसे ज्यादा तो मेरी उनको यही सुझाव है कि अपना ब्यक्त टाइम वेस्ट ना करें आप अगर एक बिले बैठे रह अगर आप इन कारियों में जुडेंगे जैसे बलड डोनेशन है खेल कूद है अपना कोई समाजी कारें हैं अच्छे कारें करेंगे तो आपको नश्यों की तरफ ध्यानी नी जाएगा तो इन में अपना ताइम पिटाईए और समाज सेवा कीजिए तो आप स्वस्त कि अच्छे हैं अच्छे हैं आज के लिए तो हम इतने शुकर हुजा रहें कि बलड एक हर इंसान नहीं दे सकता जिसमें जज़वा होगा वही देगा क्यूंकि आज की महिलाय में देख रही हूं कहीं भी पीछे नहीं है आज पहले रजनी जी थे उन्होंने भी बलड दिया और इंका नाम सुमन जी देखें कहीं भी आज की महिलाय पिछे नहीं है यूँगां के लिए एक संदेश है कि वो बच जड़ के भांगें और बलड डोनेट करें अब आज यह जो और टीचर जबने पलाश्ट में पड़ता था इस नगर में तो सर आपने डोनेट कर दिया कितने बार उसर इस वार अप्रॉस्मेट्ली मोर्डन टैंट आम्स हो गया दस बार शूपर तो होई गया मिनिमम् टैंट अब तेक असर बहुत बहुत दन्यवाद आपका सलूट बनता आपको भी कि आधा भी खुशी का मोखा है कि के समद्पल जो एक समाजे से भी संस्ता है और समाजे बहुत अच्छा काम कर रही है और सबसे अगारा मैं बधाई दिना चाहूंगा हमारे स्रीवीड होंते हैं और पर्दे के में से जाह काम करते हैं तो सफ़ी बताई जो हो सभीर भाइखों है और इनकी जितरी वी यहां पर अपना ड़न देने आएं लोग वो सभी बताई के पातर हैं और तो आज इन बता रहे थे तो यहां के जो पार्षित हैं व अपना साभी आई अधे यह बहुत ज़्यादा मोटिवेशन है उन लोगों के लिए जो कुछ बिमार जिनको जूत है खूं के लिए गूरेट कर रहे हैं तो यह मैं समता हर किसी को अपना जो लोग फ़स्ट है जिए कोई बिमार नहीं है वह कहर किसी के लिए वह अपना ब्रॉद ब्लड कर सकते हैं हर कोई करता है जब हम किसी के लिए थोड़ा सा करते हैं ला समस्था है कि हम समझे कि हमाली चिंदीकी सफहल हो गई और यह और जो नहीं जो भूली खरी और बहुत से जुड़ी हूई है तो दोस्तों अर्जीत वाई अपने साथ बैठे हुए और यह था अजिका ब्लड केम्प का जो ब्लोग था जो मैं आपके सामने सेर किया तो नेक्स्ट ब्लड केम्प जो अब हुआ है बढ़ोल में डेट पता है आपको नहीं तो डेट जो हुआ है आपको डिस्क्रिप्सिर म बुप चाहें तो और फिबहुत सी वीडियो के साथ में आपके सामने रूब होगा बहुत जल्दी ते टेक कीर आओ अप मिद्ट वेस आमीड़ गदाभी ए ज़ने पित्सके